होली रंगों का तैवार जो मस्ती और उल्लास से बढ़ा होता है इस दिन लोग एक दूसरी को विबिन प्रकार के रंगों से सराबोर करते हैं जिसमें गुलाल, पानी के रंग और प्रकर्ती रंग इसके अलावा पक्का रंग सामिल है हाला कि होली खेलने का आनंद लेने के बाद रंगों को चुड़ान एक चुनोती पूनकार बन जाता है ऐसे में अगर आप खुद को रंग चुड़ाने की मसकत से बचाना चाहते हैं तो आप लकनव राजकी आयुरवेदिक महाविद्याले के प्रचार इवं डीर प्रोफेसर में होली आ रही है और हम लोग जो होली नेचुरल कलर से खेलना चाहिए और जब अपने बच्पन की याद बात करते हैं तो उसमें जो धाक इसमें खुब फुलाए जब होली होती है तो धाक में फूल आ जाते हैं और धाक के फूलों को रात भर पानी में बिगो दीजिए तो बहुत बढ़ियां आरेंज वाला क्लर तैयार हो जाता है अलका पेला और फारन डाड का कलर जो अच्छा दाई 알 हो जाता हैür इतनी भी आयली चीज़ें होंगी उस पे चिपकता है जो कलर होगा उस पे चिपकता है जो कलर होगा उस पे चिपकता है जो कलर होगा चाहे नारील का तेल लगा जाए कोई तेल लगा ले जो आयली चीज़ होगी वेक्षिन होगी वो जो है आप पे कलर को चिपकने नहीं दें तो उसको छुडाने के भी अपने तरीके है नीबू से छुडाईए या जो है आपका आटा ले लिया जो का आटा और उसमें नीबू मिला दिया या दही का पाने मिला दिया उससे छूट जाता है या गुलाब जल से आप धोते हैं उससे छूट जाता है ये सब छुडाने के और बॉली के रंगों से स्कू आपके सरीर में ज्यादा देर तक कांटेक्ट में ना रहे या उसके जो दुस। प्रभाव से बचने के लिए हम को आयल गर मिलता हो लगाले नारियल का यह सब लगाने से हमारे सरील में ज्यादा कांटेक में नहीं रएगा और आसानी से यह कलर चूड़ भी जाएंगे सिंपल साभूं से हम धो देंगे तो भी छोड़ जाएंगे ज्यादा मेहनत करने की ज़रूरत या ज्यादा प्रयास करने के लिए प्रयास करने की ज़रूरत नहीं होती है